जै स्री राम, सनातन रहसे में आप सभी का स्वागत है, तो आज मैं आप सभी को बताने जा रही हूँ भागवत गीता के पांच उब्देस जो आपकी तकदीर बदल देगी स्रीमत भागवत गीता में भागवान स्रीकृष्ण के उब्देसों का वर्णन किया गया है इन उब्देसों का पालन करने से किस्मत बदलने लगती है, आई जानते हैं कि गीता के किन उब्देसों से तकदीर बदल जाती है महा भारत में भगवान स्रीकृष्ण ने अर्जुन को गीता का उब्देश सुनाया था इन उब्देशों का पालन करके अर्जुन महा भारत में विजय प्राप्त किये थे कई बार किस्मत का साथ ना देने से जीवन में कई चीजें नहीं मिल पाती है वहीं गीता में कुछ उपदेसों का वर्णन किया गया है जिसे ध्यान में रखने से तक्दीर बदल जाती है गीता में स्रीकृष्ण ने कहा है कि फल की इच्छा किये बिना कर्म करना चाहिए मनुस्य का जैसा कर्म रहता है उसे वैसा ही फल मिलता है जीवन में हमेशा अच्छे कर्म करना चाहिए जो व्यक्ति अपने मन को काबु में कर लेता है वह जीवन में सभी चिन्ताओं से मुक्त रहता है ऐसे व्यक्ति को आसानी से लख्छ प्राप्त हो जाता है कई बार व्यक्ति क्रोध के चलते बना बनाया काम बिगार देते हैं गीता में कहा गया है कि क्रोध को कभी भी खुद बढ़ हावी नहीं होने देना चाहिए इससे काम बिगर जाता है तो आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजे सनातन रहस्य को सब्सक्राइब कीजे और ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजे राधे राधे